कि अब भी शरादी सदरी वह सिर्ली अम्री पहलू को तुक्रित अमिली सानिय अपका उपली असलाम और एकम स्टूडेंट्स मैं हूं असन रजा और आज का हमारा केमिस्ट्री का टॉपिक है ऑपसाइड्स आप पॉस्पोरिस तो आज के टॉपिक में हमने पढ़ना क्या है सब पॉस्पोरिस कौन-कौन से हैं उनकी प्रेपरेशन और उनकी फिजिकल और क्यमिकल प्रॉपिटी बस एक चोटा सा टॉपिक है इंशाला हम इसे बहुत जल्ज है वह अंडिस्टैंड करेंगे तो आएं शुरू करते हैं सबसे पहले हैं हमारे पास फास्पोरिस एसेड और दूसरा है फास्पोरिस एसेड है इन दोनों को हमने वन बई डिसकस करना है सबसे पहले हम फास्पोरिस एसेड को डिसकस करते हैं तो सबसे पहले हम इसकी प्रेपरेशन देखते हैं जी के हाव के प्रेपियर फास्पोरिस एसेड तो आपके पास इसकी प्रेपरेशन के दो मेथेट्स हैं और वह कौन-कौन से हैं जी दो मेथेट्स फासफोरेस एसे की प्रेपरेशन के फर्स्ट वन वी हैव रेड इन लास्ट प्रीविएस टॉपिक प्रीविएस टेक्चर वह कौन से है अगर हम धंडे पानी के साथ P2O3 का रियक्शन करवाएं तो हमारे पास क्या बनता है 2H3PO3 फासफोरेस एसेड अपनी कंडिक्शन याद रखनी है कि अगर कोल्ड वाटर के साथ रियक्ट करवाएं फासफोरेस ट्राय उक्साइड का जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि कोल्ड वाटर के साथ फासफोरेस ट्राय उक्साइड जो है वो पॉड्यूस करता है फासफोरेस एसेड और अगर यही जो है वो कोल्ड की बजाए हॉट वाटर हो तो फिर प्रॉड्ट्स चेंज हो जाएंगे फासफोरी क कर वाटर की मौजूद्गी में ब्रेकडाउन करवाएं जैसे हम बोलते हैं है तो आपके पास क्या मिलता है आपको H3PO3 Phosphorus Acid प्लस आपको Hydrochloric Acid मिलता है क्या मिलता है? Hydrochloric Acid Clear हो गया? तो ये दो Methods हैं जी हमारे पास Preparation of Phosphorus Acid के Breakdown of anything in the presence of water is called as Hydrolysis तो PCL3 की आपने Breakdown करवाई है Water की मौजूदी में इसको हम क्या बोलेंगे? Hydrolysis of PCL3 Hydrolysis of PCL3 Produce H3PO3 Clear हो गया? ये दो Methods हैं हमारे पास इसकी Preparation के उसके बाद हैं जी इनकी Properties के आपके पास इनके Physical Properties क्या है? Phosphorus Trioxide की तो आपके पास Physical Properties में सबसे पहली बात तो ये है के ये White Color का Crystalline Solid होता है सबसे पहली Property क्या है? ये White Colored होता है Compound ठीक है दूसरी Crystalline Solid होता है ये कौन से Solid होता है? Crystalline Solid होता है और उसके बाद इसकी कौन सी Property है? वो है कि ये कितने Temperature पे Melt करता है Its melting point is 73.8 Celsius It melts at 73.8 Celsius Clear हो गया? उसके बाद है हमारे पास इसकी Chemical Properties ये जिनको हम बोलते हैं Chemical Reactions तो Chemical Reactions हम इसके पढ़ते हैं क्या है? Phosphorus Acid के Chemical Reactions प्रिपेर हमने कर लिया तो इसके हमारे पास दो तीन तरह के Chemical Reactions है ठीक है? Decomposition Reaction है और Chemical Reaction विद डिफरेंट कमपाउंट है इसके Chemical Reaction एजन्ट वो Chemical Reactions पे मौजूद है तो हम one by one सारे Chemical Reactions इसके डिसकस करते हैं सबसे पहला Chemical Reaction है Decomposition Reaction Phosphorus Acid जो है यह Decompose हो जाता है खुद बहुद इन्टू Phosphoric Acid and Phosphine Phosphorus Acid H3PO3 यह Decompose हो जाता है किसमें? H3PO4 में Phosphoric Acid में प्लस Phosphine में pH 3 में ठीक है? तो आप इसे जो है वो कर सकते हैं Balance ठीक है? यह आपके पास Balance हो गई equation पहला reaction इसका यह second है कि अगर आप Phosphorus Acid का reaction करवाएं oxygen के साथ किसके साथ? oxygen के साथ तो यह Phosphorus Acid से convert हो जाता है Phosphoric Acid में Phosphoric Acid में convert हो जाता है और फिर है reduction of Phosphorus Acid reduction of Phosphorus Acid H3PO3 जब इसके साथ nascent hydrogen react करती है कौन सी hydrogen? atomic hydrogen या nascent hydrogen तो Phosphorus Acid यह Phosphene में और water में वो convert हो जाता है Phosphene is its reduced form ठीक है? कि यह reduce हो जाता है H3PO3 से Phosphene में आपके पास क्या बनता है? pH 3 Phosphene और प्लस आपके पास क्या बनेगा? water ओके हो गया थी? यह है जी इसके reaction और उसके बाद इसके reaction है as in reducing agent जहाँ पे यह दूसरों को reduce करता है reactions आप Phosphorus Acid as in reducing agent तो reducing agent के तौर पे यह किन को reduce करता है? यह अगर copper sulfate के साथ react करवाया जाए या इसको silver nitrate salt के साथ react करवाया जाए तो यह silver और copper को उनकी metallic form में convert कर देता है for example आप अगर H3PO3 phosphorus acid का reaction करवाए copper sulfate के साथ in the presence of water तो यह copper sulfate को किस में कर देता है? convert यहाँ पे copper है plus 2 यहाँ पे copper आपके पास किस oxidation state में है? plus 2 में यह copper को reduce कर देगा copper metallic form में ok? plus आपके पास sulfuric acid बनेगा ok? और पिछे देखें हमारे पास यह जो phosphorus acid है इसने दूसरे को reduce किया है खुद क्या हुआ होगा? oxidize और खुद यह oxidize हो जाता है into phosphoric acid clear हो गया? और उसके बाद है कि अगर हम phosphorus acid का reaction करवाते हैं silver nitrate के साथ किसके साथ? silver nitrate के साथ in the presence of ammonium hydroxide तो यह क्या करता है जी? silver nitrate में यह जो silver plus one है यह जो आपके पास silver plus one है उसको convert कर देता है silver metallic form में AG naught में ओके? प्लस आपके पास क्या मिलता है जी? ammonium nitrate salt आप nitrate और प्लस आपको क्या मिलेगा? H3 PO4 phosphoric acid क्या मिला आपको? phosphoric acid और प्लस आपको क्या मिलेगा? water मिलेगा प्लस आपको water मिलेगा ओके हो गया जी? यह है हमारे आज का phosphorus acid कि phosphorus acid की हमने सबसे पहले उसकी preparation पड़ी फिर उसकी physical properties पड़ी फिर उसकी हमने chemical properties जो हैं यह discuss की हैं इस तरह से यह chemical ही react करता है इसके बाद हम दूसरा जो है वो हमारा topic है वो है phosphoric acid तो हम phosphoric acid की जो है वो preparation पड़ेंगे उसकी properties पड़ेंगे और फिर उसके chemical reactions पड़ेंगे जी तो दूसरा acid हमारे पास कौन सा है? phosphoric acid H3 PO4 phosphoric acid सबसे पहले हम phosphoric acid की preparation पड़ेंगे कि how can we prepare phosphoric acid ओके? हम phosphoric acid को prepare कैसे कर सकते हैं? तो बच्चों हमारे पाराफिस की preparation के तीन से चार methods है सबसे पहला method कौन सा है? जो के हमने पिछले लेक्चर में पड़े था कि अगर हम phosphorous pentoxide का reaction करवाते हैं किस के साथ? water के साथ hot water के साथ तो ये किस में convert हो जाता है? phosphoric acid में to H3PO4 में ठीक है? hot water के साथ अगर हम reaction करवाते हैं किसका? phosphorous pentoxide का तो ये किस में convert हो जाता है to phosphoric acid में ठीक है? और उसके बाद इसका दूसरा जो method है preparation का वो है hydrolysis of PCL5 phosphorous pentakaloride की अगर हम hydrolysis करवाते हैं ठीक है? तो आपके पास क्या बनेगा? H3PO4 phosphoric acid प्रस आप तो क्या मिलेगा? hydrochloric acid और एक और इसका जो है method of preparation है वो कौन सा है? कि अगर हम phosphorous का reaction करवाएं oxidizing agent nitric acid के साथ तो आपके पास क्या मिलता है? phosphorous oxidize हो जाता है oxidize होके किस में convert होता है? phosphoric acid में प्लस आपके पास nitrogen dioxide मिलता है और प्लस आपको क्या मिलेगा? water मिलेगा clear हो गया ये थे जी तीन common methods और एक इसका जो है phosphoric acid का prepare करने का method है from ore of phosphorous तो अगर हम इसे from bone ash भी उसे बोलते हैं from phosphorite भी उसे बोलते हैं ठीक है? उस जो है ore को क्या बोलते हैं? phosphorite या जिसे हम बोलते हैं CA3 जिसका formula है CA3 SI I oh sorry CA3 PO4 twice ओके ये जो आपके पास phosphorous की ore है इससे भी हम phosphoric acid को prepare कर सकते हैं कैसे prepare कर सकते हैं? अभी हम पढ़ते हैं कि अगर हम phosphorite को sand की मौजूदगी में sand की मौजूदगी में क्या करें? SiO2 की मौजूदगी में heat करें तो heat करने से क्या होगा? आपको calcium silicate एक तो मिलेगा ठीक है? SiO3 और plus आपको मिलेगा phosphorous pentoxide phosphorous pentoxide ये जो phosphorous pentoxide है ये देख लें ये phosphorous pentoxide फिर hot water के साथ react करेगा ठीक है? hot water के साथ react करेगा यही same reaction है और किसमें convert हो जाएगा H3PO4 में phosphoric acid में clear हो गया? तो आपके पास ये थे जी इसके methods आप preparation उसके बाद हम discuss करेंगे इसकी properties को कि इसकी properties क्या है? तो physical properties इसकी ये है कि ये crystalline solid है लेकिन ये colorless है phosphorous acid कौन सा था? white colored था लेकिन ये कौन सा है? और इसका melting point भी as compared to phosphorous acid लोएगे तर्गीमन 41 Celsius पे melt हो जाते है तो उसके बाद है जी इसके chemical reactions कि chemically ये कैसे react करता है? इसके chemical reactions है कि how chemically react phosphoric acid तो चुँके phosphoric acids वे अगर हम इसका formula देखी तो ये क्या है? ये एक tri-basic acid है ये एक tri-basic acid है tri-basic acid means कि आपके पास ये जो एक mole of phosphoric acid है ये three moles आप base के साथ react कर सकता है और ये different bases के साथ means कि sodium hydroxide for example है उसके साथ react करके तीन series of salt ये तीन different किसम के जो है वो salts produce करता है सबसे पहले हम देखते हैं जी कि अगर ये sodium hydro oxide के साथ react करता है phosphoric acid तो ये क्या produce करता है तो ये आपके पास sodium dihydrogen NaH2 PO4 phosphate plus water produce करता है ओके और अगर हम इसको मजीद sodium dihydrogen phosphate को ये डाइ बेसिक जो है वो acid है इसको हम ये salt भी है और acidic salt है ठीक है इसको अगर हम sodium hydroxide के साथ मजीद react करवाते है तो ये di sodium hydrogen phosphate produce करेगा ठीक है plus water मिलेगा आपको और अगर इसी salt को हम मजीद जो है वो sodium hydroxide के साथ react करवाए तो ये आपके पास क्या बनाएगा sodium phosphate या tri sodium phosphate Na3PO4 plus H2O ये है जी इसकी tri basic property कि ये एक base के साथ या आप कह सकते हैं कि तीन तरह की ये salts produce करता है series of salts produce करता है clear हो गया और उसके बाद है जी अगर हम इसको heat करते हैं अगर हम phosphoric acid को heat करते हैं for example आपके पास ये phosphoric acid है H3PO4 अगर हम इसको heat करें तो ये क्या हो जाता है phosphoric acid convert हो जाता है किसमें pyrophosphoric acid में phosphoric acid को अगर हम heat करते हैं at 200 plus Celsius ठीक है 240 Celsius पे तकरीब बन अगर हम क्या करते हैं इसको 240 Celsius पे heat up करते हैं 240 Celsius पे इसको हम heat up करते हैं तो इसमें से water जो है वो क्या होता है remove हो जाता है ये जो removal of water है इससे ये convert किसमें हो जाता है pyrophosphoric acid में किसमे convert होता है pyrophosphoric acid में H4P2O7 जिसको हम बोलते हैं pyrophosphoric acid और अगर हम इसको मजीद heat करें pyrophosphoric acid को ही अगर हम मजीद heat करें at 316 Celsius अगर हम pyrophosphoric acid को at 316 Celsius पे heat करते हैं तो water मजीद remove होता है इसमें से और ये किसमें convert हो जाता है metafosphoric acid में किसमें convert होता है metafosphoric acid में 2HPO3 that is metafosphoric acid these are the chemical reactions of phosphoric acid these are the chemical reactions of phosphoric acid clear है बच्चों यहां तक आज का हमारा topic complete हुआ इन्शाला next time start करेंगे group 6 है elements जिनके हम general features discuss करेंगे occurrence है comparison of sulfur and oxygen reactivities है और फिर compounds of oxygen and sulfur है and that's last topic is preparation of sulfuric acid and properties of sulfuric acid ओके तो मिलते हैं इन्शाला next lecture में तब तर के लिए अपना ख्याल रखेगा Allah आफेज अटनागां के राफेज्ड़ तर को अपनागां भाल प्याव मिलते हैं तो ऑाफेज़् इन्शाम है झाल झाल